Welcome to all of you. My name is Shanu Eswal and you are watching Study for All. Study for All में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज जैसे कि जीके का इम्पोर्टेंट सेक्शन होने वाला था, तो आज मैं डिस्कस करने वाला हूं डॉक्टर बी डी सावरकर। तो बी डी सावरकर के बारे में जो एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से क्वेश्चन पूछे जाते हैं और जो क्वेश्चन एग्ज़ाम ओरिएंटेड होते हैं, तो वह वही मैं आपके सामने डिस्कस करने वाला हूँ। So let's start a new session of history. तो इसका मैंने बेहद ही मोस्ट इम्पॉर्टेंट हिस्ट्री से मैंने कवर किया है। तो इस बेमिसाल ट्रिक का नाम है सावरकर इंडियन का अभिन्न मित्र है। सावरकर इंडियन का अभिन्न मित्र थे हैं, तो इससे आपको याद हो जाएगा सावरकर से होगा, सावरकर से क्या हो जाएगा, सावरकर से हो जाएगा, सावरकर से सावरकर, यानी ये ट्रिक सावरकर के बारे में है, तो सावरकर का होना ज़रूरी भी है। इंडियन से हो जाएगा Indian war of independence, Indian war of independence. तो इंडियन वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस नामक पुस्तक किसने लिखी? तो इंडियन वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस नामक पुस्तक बी डी सावरकर ने लिखी। तो ये क्वेश्चन पूछा जाएगा तो आप बी डी सावरकर पे टिक लगाएंगे। अच्छा, ये पुस्तक का विषय क्या था, इसका थीम क्या रखा गया था? तो ये इन्होंने जो ये इंडियन वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस में इन्होंने अट्ठारह सौ सत्तावन का स्वतंत्रता संघर्ष, जो 1857 का जो फ्रीडम स्ट्रगल था, उसके बारे में इन्होंने बाखूबी यहाँ इस बुक में इंडियन वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस में इन्होंने चर्चा की है। बहुत ही अच्छा, आप ज़रूर पढ़िएगा। तो ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, Indian war of independence. Indian war एक भारतीय युद्ध लड़े, मतलब भारतीय स्वतंत्रता सेनानी युद्ध लड़े, किसके खिलाफ? अंग्रेजों के खिलाफ। तो हमें जाके आज़ादी मिली। और आप जानते होंगे 1857 पहला स्वतंत्रता सेनानी ये युद्ध माना जाता है, प्रथम ये पहली लड़ाई मानी जाती है स्वतंत्रता के लिए, फ्रीडम के लिए। नेक्स्ट बात की जाए, का से हो जाएगा काला पानी। तो आपको बताया, पूछा जाएगा आपसे क्वेश्चन कि वो कौन से व्यक्ति थे जिन्होंने काला, जिन, जिनको काला पानी की सज़ा सुनाई गई। तो काला पानी की सज़ा किसे सुनाई दी, सुनाई गई? तो बी डी सावरकर जी को सुनाई गई। बी डी सावरकर, ये जो काला पानी की सज़ा थी बहुत ही टफ थी। सुना है कि इससे ज़्यादा सबसे बेरहम जो सज़ा कोई नहीं था। तो काला पानी की सज़ा किसे सुनाई गई भैया? तो बी डी सावरकर जी को सुनाई दी, सुनाई गई। अच्छा, साथ साथ क्वेश्चन पूछा जाता है अभिन्न से क्या हो जाएगा? अभिनव भारत। क्वेश्चन पूछा जाएगा अभिनव भारत का संबंध किस व्यक्ति से है? तो बी डी सावरकर जी से है। अभिनव भारत क्या है? तो एक संगठन थी, एक क्या थी, एक क्रांतिकारी एक संगठन बनाई गई थी बी डी सावरकर जी के द्वारा। तो अभिनव भारत एक क्रांतिकारी संगठन है जो कि जिसका गठन 1904 में किया गया था। अभिनव भारत नामक क्रांतिकारी क्रांतिकारी संगठन जिसकी स्थापना 1904 में हुई थी। तो वी डी सावरकर जी ने 1904 में ये अभिनव भारत नामक एक क्रांतिकारी संगठन यानी ऑर्गेनाइजेशन, रिवोल्यूशनरी ऑर्गेनाइजेशन स्थापित की, इस्टेब्लिश की। अच्छा, मित्र से क्या हो जाएगा? मित्र मेला। अब ये मित्र मेला क्या है, यानी मित्र मेला का संबंध किससे है? तो पहला क्वेश्चन ये पूछा जाएगा, तो वी डी सावरकर जी से है। किससे भैया? वी डी सावरकर जी से। ये क्या थी? ये ये भी ऑर्गेनाइजेशन थी, इसकी स्थापना किसने की थी? तो वी डी सावरकर जी ने की थी। तो क्वेश्चन आएगा पेपर में कि मित्र मेला नामक संगठन की स्थापना किसके द्वारा की गई? तो यह वी डी सावरकर जी के द्वारा की गई। अच्छा, इन्होंने, यही एक ऐसे व्यक्ति थे जिन्होंने सावरकर जी ने इच्छा मृत्यु की प्राप्ति की। तो भूखे रहकर इन्होंने इच्छा मृत्यु की प्राप्ति की, अंततः ये भूखा भूखे रहे, मतलब अनशन किए। तो ये बहुत ही बढ़िया इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन है, ये पेपर में ज़रूर आएगा। साथ साथ वी डी सावरकर जी को वीर सावरकर से संबोधित किया जाता है, मतलब इस नाम से इनको संज्ञा दी गई है, इस नाम से पुकारा जाता था। जैसे सुभाष चंद्र बोस जी को नेताजी के नाम से जाना जाता है, तो आपको बताना है सुभाष चंद्र बोस को नेताजी किसने कहा। तो ये कमेंट सेक्शन के बॉक्स में आपको बताना है सुभाष चंद्र बोस को नेताजी किसके द्वारा कहा गया। बहुत ही क्रूर शासक था, मैं इसका क्लू दे दिया हूँ आपको, क्रूर शासक था। इन्होंने नेताजी की उपाधि दी थी सुभाष चंद्र बोस जी को। तो इनको इसी इसी प्रकार वी डी सावरकर जी को वीर सावरकर के नाम से भी संबोधित किया जाता था। तो इतना उम्मीद करता हूँ समझ में आया होगा। मैं इसको रफ कर दे रहा हूँ और शुरू करता हूँ अपना सेशन, जी के इम्पोर्टेंट सेशन, जो कि आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। मैं इसको रफ कर दे रहा हूँ, देखिएगा, आप शुरू करने वाले हैं। देखिएगा, भारत में अगर क्वेश्चन पूछेगा राष्ट्रीय पक्षी दिवस कब मनाया जाता है, क्वेश्चन पूछा जाएगा भारत में राष्ट्रीय पक्षी दिवस यानी नेशनल बर्ड डे कब मनाया जाता है, तो भारत में राष्ट्रीय पक्षी दिवस तो आपको पता होगा 12 नवंबर प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है, 12 नवंबर को राष्ट्रीय पक्षी दिवस मनाया जाता है। तो उम्मीद करता हूँ समझ में आ रहा होगा। अच्छा, क्वेश्चन पूछा जाएगा कि विश्व वन्य जीव सप्ताह दिवस कब मनाया जाता है, तो विश्व वन्य जीव सप्ताह दिवस, विश्व वन्य जीव सप्ताह दिवस कब मनाया जाता है, तो पेपर में आएगा विश्व वन्य जीव सप्ताह दिवस कब मनाया जाता है, तो ये अक्टूबर के फर्स्ट वीक में मनाया जाता है, फर्स्ट वीक, तो अक्टूबर के फर्स्ट वीक में ये हमेशा ये मनाया जाता है। तो first week of first week of October celebrate world wild life day. तो इतना उम्मीद करता हूँ समझ में आ रहा होगा। अच्छा, क्वेश्चन पूछा जाएगा उत्तर भारत का प्रथम सर्प उद्यान कहाँ स्थित है। क्वेश्चन पूछा जाएगा उत्तर भारत का, कहाँ का भैया? उत्तर भारत का। उम्मीद करता हूँ समझ में आ रहा होगा। उत्तर भारत का प्रथम सर्प उद्यान, प्रथम सर्प मतलब सांपों का उद्यान, यानी उद्यान मतलब पार्क, नेशनल पार्क। देखिएगा उद्यान का मतलब पार्क, सर्प उद्यान कहाँ स्थित है? तो आप जानते होंगे मेडिकल्स की तैयारी लोग कहाँ करने आते हैं? तो कोटा में करने आते हैं, कोटा में। तो कहाँ पे स्थित है? कोटा में। ये कहाँ पर है? कोटा। और कोटा कहाँ पड़ता है, किस राज्य में? तो राजस्थान में। तो प्रथम, भारत का प्रथम सर्प उद्यान कहाँ स्थित है? तो राजस्थान के कोटा में स्थित है। इसी प्रकार से एक क्वेश्चन और पूछा जाता है, देश का प्रथम मरु वानस्पतिक उद्यान कहाँ स्थित है? सॉरी, मरु वानस्पतिक उद्यान, देश का प्रथम कौन सा? मरु वानस्पति, वानस्पतिक, वानस्पतिक उद्यान कहाँ स्थित है? तो ये भी आपका राजस्थान में स्थित है। कहाँ पे स्थित है भैया? राजस्थान में स्थित है। ध्यान दीजिएगा, राजस्थान में स्थित है। और राजस्थान के किस शहर में? तो राजस्थान के जोधपुर नामक शहर में। कहाँ पे भैया? जोधपुर नामक शहर में ये स्थित है। अच्छा, उस राष्ट्रीय वानस्पतिक उद्यान का नाम क्या है? तो माचिया। क्या नाम है? माचिया सफारी पार्क। क्या नाम है? माचिया या माछिया भी बोलते हैं, माचिया सफारी पार्क। तो भारत का प्रथम वानस्पतिक उद्यान कौन सा है? भारत का प्रथम मरु वानस्पतिक उद्यान का नाम क्या है? माचिया सफारी पार्क, जो भी जो कि कहाँ पे लोकेटेड है? ये राजस्थान के जोधपुर में ये स्थित है। तो इतना उम्मीद करता हूँ समझ में आया होगा आपको। अब देखिएगा क्वेश्चन पूछा आएगा, मैं आपसे बताना चाहता हूँ कि ओजोन के बारे में क्वेश्चन पूछा जाता है। इसको मैं रफ कर दे रहा हूँ। क्या क्वेश्चन पूछा जाएगा? ओजोन के बारे में डिस्कस किया जाता है। तो ओजोन से बहुत अच्छा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है। ओजोन, ओजोन का फॉर्मूला क्या होता है? ओ थ्री होता है। क्या होता है? ओ थ्री होता है। ओजोन से क्वेश्चन क्या पूछा जाएगा? ओजोन, पहला क्वेश्चन कि इसे पृथ्वी की सुरक्षा कवच कहते हैं। क्या बोलते हैं भैया? पृथ्वी की सुरक्षा कवच, यानी protecting shield, protecting shield of the earth is called ozone gas. तो पृथ्वी की सुरक्षा कवच किसे बोला गया है? तो ओजोन को बोला जाता है। किसे बोला जाता है? ओजोन को बोला जाता है। अच्छा, क्वेश्चन पूछा है कि ये किस वायुमंडल के किस मंडल में पाया जाता है? तो आपको पता होगा इसे <coughs> इसे समताप मंडल के नाम से भी, ए सॉरी समताप मंडल में ये पाया जाता है। इसे बोलते हैं, समताप को बोलते हैं स्ट्रेटो। क्या बोलते हैं? स्ट्रेटो। और मंडल को क्या बोलते हैं? स्फेयर। मंडल को क्या बोलते हैं भैया? स्फेयर बोलते हैं। मंडल को क्या बोलते हैं? स्फेयर बोलते हैं। क्वेश्चन पूछा जाएगा, क्वेश्चन क्या पूछा जाएगा कि फोटो स्टेट मशीन से कौन सी गैस निकलती है? तो ध्यान दीजिएगा, फोटो स्टेट मशीन से, कहाँ से भैया? फोटो स्टेट मशीन से। तो फोटो स्टेट मशीन से कौन सी गैस निकलती है? तो फोटो स्टेट मशीन से ओजोन गैस निकलती है। कौन सी गैस निकलती है? ओजोन गैस निकलती है। साथ साथ इसे पृथ्वी के सुरक्षा कवच के साथ साथ पर्यावरण की छतरी भी बोला जाता है। क्या बोला जाता है भैया? पर्यावरण की छतरी। Means ozone gas is also known as umbrella of the environment. So umbrella of the environment is called ozone gas. तो पर्यावरण की क्या बोलते हैं? छतरी बोला जाता है कि बिकॉज ये किन किरणों को रोकती हैं? तो ध्यान दीजिएगा, पर्यावरण की छतरी क्यों बोला गया गया है? क्योंकि ये पराबैंगनी किरणों को रोकती हैं। किन किरणों को रोकती हैं भैया? पराबैंगनी किरणों, यानी अल्ट्रावायलेट रेस को ये स्टॉप करती हैं, रोकती हैं। तो पराबैंगनी किरणें, किरणों को क्या करती हैं? रोकती हैं। ठीक, यहाँ तक आने में, में ये रोक देती हैं ऊपर ही। तो पराबैंगनी किरणों को कौन रोकती हैं? तो ओजोन गैस। इसीलिए इसे पृथ्वी की सुरक्षा कवच बोला जाता है, पर्यावरण की छतरी बोला जाता है। अच्छा, पराबैंगनी किरणों की खोज किसने किया था? तो आपको ये बताना है कमेंट सेक्शन के बॉक्स में कि पराबैंगनी किरणों की खोज किसने किया था। तो इतना उम्मीद करता हूँ समझ में आ रहा होगा आपको। क्वेश्चन पूछा जाएगा, क्वेश्चन क्या पूछा जाएगा? इसकी गंध कैसी होती है? तो इसकी जो गंध होती है तो सड़ी मछली जैसी गंध होती है। तो ओजोन गैस, ओजोन की गंध कैसी होती है? तो सड़ी मछली जैसी ये क्या होती है? इसकी गंध होती है। तो सड़ी मछली जैसी इसकी गंध होती है। तो ओजोन का जो स्मेल होता है कैसी होती है? तो सड़ी मछली जैसी इसकी गंध होती है। अगर क्वेश्चन पूछा है कि इसके लिए प्रोटोकॉल हुआ था, उस प्रोटोकॉल का नाम क्या है? तो इस इस प्रोटोकॉल का नाम क्या है? मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल। क्या नाम है भैया? मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल। तो ओजोन के लिए कौन सा प्रोटोकॉल हुआ? तो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल हुआ। या फिर मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल का संबंध किससे है? ओजोन से है। प्रोटोकॉल का मतलब ही होता है लॉ। जैसे आप कहते हैं पीएम की प्रोटोकॉल होती है, एक उनका लॉ होता है, एक उनका हर एक रूल्स एंड रेगुलेशंस चलते हैं। वैसे ओजोन को रोक, ओजोन की जो ओजोन में जो छिद्र होता हो रहा था, यानी डेप्लीशन जो हो रहा था, छिद्र हो रहा था, उसके लिए कौन सा प्रोटोकॉल हुआ? तो उसके लिए मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल हुआ, जो कि कब हुआ भैया? तो देखिएगा, आप आपको बताना है कि मॉन्ट्रियल जो ये शहर है, ये मॉन्ट्रियल एक शहर है, यहीं पे हुआ था। तो ये इसीलिए ओजोन के लिए ये जो प्रोटोकॉल हुआ था ये मॉन्ट्रियल एक शहर में हुआ था। मॉन्ट्रियल एक शहर है। तो बताना है ये किस देश में पड़ता है, ये किस देश में पड़ता है, ये आपको कमेंट सेक्शन के बॉक्स में बताना है। तो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल जो हुआ था ये सिक्सटी सिक्सटीन सितंबर 1987 में हुआ था। कब हुआ था? 16 सितंबर 1987, यानी 16 सितंबर उन्नीस सौ सत्तासी में हुआ था। और ये प्रभावी कब हुआ? ये मतलब कि पूरी तरह से ये फॉलो कब हुआ, प्रभावी कब हुआ? तो ये उन्नीस सौ नवासी में ये फॉलो होना शुरू हो गया। अब आपको बताना ये भी है कि कितने देश सम्मिलित हुए इसमें, तो कितने देश सम्मिलित हुए उसमें, कितने देश इसमें सहभागी बने, मतलब इसमें आए, तो कितने देश इसमें सम्मिलित हुए ये भी बताना है आपको। तो इतना उम्मीद करता हूँ समझ में आ रहा होगा। यानी 16 सितंबर उन्नीस सौ सतासी को, सॉरी सॉरी 1987 जिसे बोलते हैं, उन्नीस सौ सतासी को यहाँ पे हुआ ओजोन के लिए मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल। अभी आपको बता, बताना है मॉन्ट्रियल जो शहर है किस देश में पड़ता है, ओजोन के लिए हुआ था, इसमें कितने मेंबर ने भाग लिया था, कितने सदस्य देशों ने, और ये प्रभावी कब हुआ था, 1989 में प्रभावी हुआ था। तो इतना उम्मीद करता हूँ समझ में आया होगा। अब थोड़ा सा एक और क्वेश्चन पूछ लूँ, तो क्वेश्चन क्या पूछा जाता है, इसको मैं थोड़ा सा रफ कर दे रहा हूँ, ठीक है, इसको थोड़ा सा रफ कर दे रहे हैं। अगर क्वेश्चन पूछा जाएगा, क्वेश्चन क्या पूछा जाएगा, क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है कि ओजोन में छिद्र सर्वप्रथम कब देखी गई? तो जो ओजोन में छिद्र देखी गई थी, ओजोन में छिद्र कब देखी गई? तो ओजोन में छिद्र देखी गई थी किस ईयर को देखी गई थी? इन 1985। किसने देखी थी अगर बात की जाएगी तो जोसेफ फॉरमैन ने। किसने देखी थी भैया? जोसेफ फॉरमैन ने इन 1985 यानी 1985 में ओजोन में छिद्र देखी। अच्छा, कहाँ देखा गया था? तो ये देखा गया था अंटार्कटिका। कहाँ देखा गया था भैया? अंटार्कटिका। कहाँ देखा गया था ये? अंटार्कटिका में देखा गया था। अंटार्कटिका कहाँ पड़ता है? तो ये किस ध्रुव में पड़ता है? तो ये जो पड़ता है ये दक्षिणी ध्रुव में पड़ता है। किस ध्रुव में पड़ता है भैया? ये दक्षिणी ध्रुव यानी साउदर्न स्फीयर में पड़ता है, साउदर्न स्फीयर में पड़ता है, दक्षिणी ध्रुव में पड़ता है, ठीक। फिर देखिएगा आप, आ, अगर क्वेश्चन पूछा जाएगा दक्षिणी ध्रुव में पड़ता है तो ये देखिएगा, समझिएगा, ये आपका पृथ्वी है, ये आपका उत्तरी ध्रुव है, कौन सा गोलार्ध है? उत्तरी गोलार्ध है मान लीजिए, और ये आप जानते होंगे ये कौन सा गोलार्ध है, ये दक्षिणी गोलार्ध है। तो यहीं पे आपका कौन सा ये रीजन पड़ता है? अंटार्कटिका। तो यहीं पे दक्षिणी ध्रुव पे यानी दक्षिणी ध्रुव के अंटार्कटिका रीजन में ही ओजोन में क्या देखा गया? छिद्र देखा गया। और ये उत्तरी गोलार्ध में क्या पाया जाता है? आर्कटिक। क्या पाया जाता है? आर्कटिक पाया जाता है। अच्छा, क्वेश्चन पूछा जाता है आर्कटिक, आर्कटिक जो होता है उत्तरी ध्रुव में पाया जाता है। कहाँ पाया जाता है? उत्तरी ध्रुव में पाया जाता है। तो ध्यान से देखिएगा, आर्कटिक में कब ओजोन छिद्र होता है? तो आर्कटिक में शीत माह के दौरान ये ओजोन में छिद्र देखने को पाया जाता है। तो आर्कटिक में शीत माह के दौरान छिद्र देखा, देखने को मिलता है। और दक्षिणी गोलार्ध में कब मिलता है? तो दक्षिणी गोलार्ध में गर्मियों के समय छिद्र देखने को ये मिलता है। तो ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है, गर्मियों के समय देखने को ये मिलता है। तो इतना उम्मीद करता हूँ समझ में आ रहा होगा आपको। अब अगर बात की जाएगी कि ओजोन की मापक इकाई का नाम क्या है, अगर क्वेश्चन पूछा है, क्या क्वेश्चन पूछा है कि ओजोन की मापक इकाई का नाम क्या है, क्या पूछा जाएगा? ओजोन की मापक इकाई यानी मेजरमेंट यूनिट का नाम क्या है। तो ओजोन की मापक इकाई अगर पूछा जाएगा उसकी यूनिट्स का नाम क्या है, मापक इकाई यानी मेजरमेंट यूनिट्स का नाम क्या है, तो आप बचपन से पढ़ते आए होंगे, इसका नाम है क्या?
डॉप्सन। क्या नाम है भैया? डॉप्सन। तो उसकी एक इकाई को क्या बोला जाता है? डॉप्सन। अगर पूछा जाएगा ओजोन की सतह को मापने वाला यंत्र कौन सा है, तो ओजोन की सतह को मापने वाला यंत्र, अगर यंत्र का मतलब होता है मशीन यानी डिवाइस, सतह को मापने वाला यंत्र का नाम बताइए, तो ये भी पेपर में आता है। तो इसका नाम क्या है भैया? तो इसका नाम है स्पेक्ट्रोमीटर। क्या नाम है? स्पेक्ट्रोमीटर से मेज़र किया जाता है कि ओजोन की लेयर में कितना डिप्लीशन हुआ, कितना छिद्र हुआ। तो इतना उम्मीद करता हूँ समझ में आ रहा होगा। अच्छा, एक क्वेश्चन और पूछूं कि ओजोन को सबसे ज़्यादा क्षय किससे पहुंचता है? तो ओजोन को सबसे ज़्यादा क्षय जो पहुंचता है, ये भी पेपर में आता है कि ओजोन को सबसे ज़्यादा क्षय किससे होता है? तो ओजोन को सबसे ज़्यादा अगर बात की जाएगी क्षय यानी डिप्लीशन किससे होता है, तो ये होता है सीएफसी गैस से। किससे होता है भैया? सीएफसी गैस से। अब सीएफसी का आपको फुल फॉर्म बताना है, कई बार आप पढ़े भी होंगे, मैंने डिस्कस भी किया है। What is the full form of CFC? तो सीएफसी का फुल फॉर्म क्या होता है? पसीना मत देखिए, बहुत लोग कहते हैं पसीना आता है, तो देखिएगा सीएफसी का फुल फॉर्म क्या होता है, ये आपको कमेंट सेक्शन के बॉक्स में बताना है। अच्छा, सीएफसी गैस का दूसरा नाम क्या है, तो ये मैं यहाँ पे मैं डिस्कस कर देता हूँ। तो सीएफसी गैस का दूसरा नाम जो होता है इसे, या फिर <coughs> the another name of CFC is called, या फिर पूछ लेता है the second name of CFC is called, इसे बोलते हैं फ्रियॉन गैस। क्या बोलते हैं भैया? तो सीएफसी का दूसरा नाम क्या होता है? फ्रियॉन गैस के नाम से भी इसे जाना जाता है। अच्छा, अगर बात की है कि सीएफसी, सीएफसी का फार्मूला क्या होता है, तो सीएफसी का फार्मूला होता है C F two C L two होता है। क्या होता है? C F two C L two होता है। तो what is the formula of C F C? तो C F two C L two होता है इसका फार्मूला, इसका सूत्र होता है। अब देखिएगा इसका निर्माण, सी एफ सी का फॉर्मेशन कहाँ से होता है, ये आपको बत-, अगर पूछा है पेपर में, पूछा जाता भी रहा है कि सी एफ सी का जो फॉर्मेशन होता है ये किस गैस से होता है, तो सी एच फोर गैस से होता है। और सी एच फोर को हम क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं? मीथेन गैस बोलते हैं। क्या बोलते हैं? मीथेन गैस के नाम से जाना जाता है। तो अगर कोई पूछेगा सी एफ सी गैस का जो निर्माण होता है वो किस गैस से होता है, तो वह फ्रिज, ए, सॉरी, तो वो सी एच फोर गैस से होता है, यानी मीथेन गैस से होता है। अच्छा, सी एफ सी गैस सबसे ज़्यादा कहाँ से निकलती है? तो सबसे ज़्यादा फ्रिज से निकलती है। कहाँ से निकलती है? फ्रिज। <coughs> फ्रिज से निकलता है। और सबसे ज़्यादा कहाँ से निकलती है? उसके बाद एसी से निकलता है। और तीसरा सबसे ज़्यादा कहाँ से निकलता है, ये आपको कमेंट सेक्शन के बॉक्स में बताना है। तो सबसे ज़्यादा सी एफ सी का एमिशन जो होता है, तो the most emission of C F C gas is fridge, the second one is, the second one is AC means air conditioner. AC का फुल फॉर्म क्या होता है? Air conditioner. एंड थर्ड आपको बताना है कि सी एफ सी का एमिशन सबसे ज़्यादा तीसरे ज़्यादा कहाँ से होता है, ये आपको बताना है। तो आपको ये दिख रहा होगा फ्रिज एसी, ये ठंडा करता है, यानी ठंडा करने वाली मशीनें होती हैं। तो एक क्वेश्चन और पूछा जाता है प्रशीतक यंत्रों से, किस यंत्रों से भैया?
प्रशीतक यंत्रों। अब यहाँ पे शीत दिख रहा है और शीत कब पड़ती है? ठंडक में पड़ती है, यानी ठंडी करने वाली मशीनों से कौन सी गैस निकलती है? तो वहाँ से सी एफ सी गैस निकलती है। सी एफ सी का फॉर्मूला क्या होता है? C F two C L two होता है। अच्छा, इसका ए, ए, मतलब फॉर्मेशन कहाँ से होता है, किस गैस से? तो सी एच फोर गैस से इसका फॉर्मेशन होता है। तो उम्मीद करता हूँ समझ में आ रहा होगा, उम्मीद करता हूँ समझ में आ रहा होगा। अब क्वेश्चन पूछा जाएगा कि ये सी एच फोर से C L, C F two C L two कैसे बना। अच्छा, इसका रासायनिक नाम पूछा है तो क्या होगा? सी एफ सी का रासायनिक नाम, देखिए सी एफ सी का सूत्र क्या है? C F two C L two. अगर पूछ लिया इसका रासायनिक नाम क्या होता है तो देखिएगा एफ फॉर फ्लोरो होता है और दो को केमिस्ट्री में डाई बोलते हैं, दो को क्या बोलते हैं? डाई बोलते हैं। तो इसका फुल क्या हो जाएगा full form? Di fluoro, di, दो से डाई, एफ फॉर फ्लोरो, फिर दो से क्या हो जाएगा? डाई, दो से क्या हो जाएगा? डाई, और सी एल से क्या हो जाएगा? क्लोरो। तो डाई फ्लोरो डाई क्लोरो, ठीक, डाई फ्लोरो डाई क्लोरो, और एक कार्बन को मेथ बोलते हैं, तो मेथ से बनता है मीथेन। तो देखिए मीथेन आया ना, एक कार्बन को मेथ बोलते हैं, दो कार्बन को एथ बोलते हैं, तीन कार्बन को प्रोप बोलते हैं, आपने पढ़ा होगा। तो मेथ से बना मीथेन, तो इसका फुल फॉर्म क्या हो जाएगा? डाई फ्लोरो डाई क्लोरो, और एक कार्बन को मीथेन बोलते हैं। तो इसका फॉर्मूला है। तो इतना उम्मीद करता हूँ समझ में आ रहा होगा। अब देखिए कैसे बनता है, यहाँ तक मैं मिटाल दे रहा हूँ, उम्मीद करता हूँ समझ में आ रहा होगा आपको। अब देखिएगा सी एच फोर का फार्मूला, जो कार्बन होता है चारों तरफ से हाइड्रोजन एटम को चार तरफ से घेरी होती है। देखिएगा चारों तरफ से घेरी होती है, ये देखिएगा सी कितना है, एक है, और चार कितने हैं, हाइड्रोजन चार हैं। तो एकल बंध द्वारा यानी सिंगल बॉन्ड द्वारा ये घिरा होता है, एकल बॉन्ड द्वारा। अब समझिएगा ध्यान से, सिंगल बॉन्ड से। अब देखिएगा ध्यान समझिएगा, यहाँ पे दो कार्बन को किसको भैया, दो कार्बन की जगह रिप्लेस हो जाती है, किससे रिप्लेस हो जाती है, तो किससे रिप्लेस हो जाती है भैया, दो, ये एक कार्बन की जगह एक फ्लोरीन और दूसरे कार्बन की जगह दूसरी फ्लोरीन, यानी दो कार्बन की जगह दो फ्लोरीन ऐड हो जाता है, दो फ्लोरीन ऐड हो जाता है, ध्यान समझिएगा। और दो कार्बन को रिप्लेस करता है क्लोरीन, और दोनों कार्बन को कौन रिप्लेस करता है, इस कार्बन को रिप्लेस करता है सी एल, कौन रिप्लेस करता है, और इस कार्बन को भी रिप्लेस करता है सी एल। तो देखिएगा ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे कुछ थोड़ा सा गलत बन गया है, मैं फिर एक बार समझा दे रहा हूँ। देखिए इसका फॉर्मूला क्या होता है, देखिएगा मीथेन का फार्मूला क्या होता है, सी एच फोर, यानी सी एक होता है और हाइड्रोजन चार होते हैं। हाइड्रोजन कितना होते हैं, सॉरी चार होते हैं। देखिएगा हाइड्रोजन कितने होते हैं, चार होते हैं, ये समझिएगा। और इसका फार्मूला देखिए कैसे बना, दो हाइड्रोजन के एटम को दो क्लोरीन विस्थापित कर देती है। देखिए दो क्लोरीन, दो हाइड्रोजन को दो क्लोरीन विस्थापित कर देती है, और दो हाइड्रोजन को कौन विस्थापित कर देता है, दो फ्लोरीन स्थापित कर देती है, दो फ्लोरीन स्थापित कर देती है। तो फार्मूला क्या बना, सी कितने एफ हैं, दो एफ हैं, तो सी एफ टू और कितना सी एल है, दो सी एल है, तो सी एल टू। तो इसी प्रकार C F two C L two इसका देखिए फार्मूला बनता है। तो उम्मीद करता हूँ समझ में आया होगा। तो this is the end of the session. उम्मीद करता हूँ बहुत ही अच्छा लगा होगा। तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए study for all channel.
और कमेंट सेक्शन के बॉक्स में आप रिप्लाई देना ना भूलिएगा। Thank you for watching, keep it up and go ahead and all the best.